तो Hey guys again welcome to our video. बात करने वाले हैं आज के ट्रेड के बारे में। आज के ट्रेड जो भी ट्रेड बने थे वो मैंने Finnifty में किए। निफ्टी और बैंक निफ्टी को आज के दिन मैंने कम्प्लीटली इग्नोर किया है और इग्नोर करने का रीज़न यही था कि प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा था। निफ्टी और बैंक निफ्टी के जो कॉल थी, पुट थे, उसके अंदर प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा था, तो उसी रीज़न से मैं वहाँ पर ट्रेड नहीं किया था। और आज के दिन Finnifty की एक्सपायरी थी और एक्सपायरी के अंदर काफ़ी अच्छा जैकपॉट प्रॉफिट मिला है और दोस्तों काफ़ी अच्छा मोमेंटम भी मिला है Finnifty के अंदर आज के एक्सपायरी के अंदर, और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी यहाँ पर बना है। तो दोस्तों आज के जो भी ट्रेड मैंने Finnifty के अंदर किए हैं उन ट्रेड के पीछे का क्या लॉजिक था और वो ट्रेड मैंने क्यों किए और क्या मेरी साइकोलॉजी थी और ट्रेड करने का क्या रीज़न था, वो सारा कुछ यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको काफ़ी अच्छी लर्निंग मिलने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैं अपना पीएनएल बता देता हूँ कितना प्रॉफिट हुआ है। यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ मैं आपको 1,40,000 का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है। यहाँ पर देखेंगे 1,40,280 रुपये का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है। सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिट हुआ है यहाँ पर आप देखेंगे अठारह हज़ार पचास की कॉल के अंदर अड़तीस हज़ार का हुआ है। उसके बाद अठारह हज़ार सौ की कॉल में सात हज़ार का प्रॉफिट हुआ है। अठारह हज़ार सौ की पुट के अंदर सात हज़ार का प्रॉफिट हुआ है। उसके बाद अठारह हज़ार एक सौ पचास की पुट के अंदर पचास हज़ार का प्रॉफिट हुआ है। उसके बाद अठारह हज़ार दो सौ की पुट में छत्तीस हज़ार नौ सौ का प्रॉफिट हुआ है। और ये टोटल जो प्रॉफिट हुआ है एक लाख चालीस हज़ार प्लस यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। अब आप ये प्रॉफिट देखकर Finnifty के अंदर ट्रेड करने लग जाओगे या फिर आप निफ्टी बैंक निफ्टी को आड़े टेढ़े ट्रेड लेने लग जाओगे, वो बिल्कुल भी नहीं करना है। इस ट्रेड इस प्रॉफिट के पीछे काफ़ी ज़्यादा माइंडसेट मेरा, काफ़ी ज़्यादा मनी और काफ़ी ज़्यादा मेरा एक्सपीरियंस लगा हुआ है। उस एक्सपीरियंस के बेस पर ये जो प्रॉफिट निकल के आया है वो यहाँ पर देखने को मिला है। ओनली आपको एक दिन का प्रॉफिट दिख रहा है, बट ये एक दिन का नहीं, ये तीन साल की मेहनत है। उस मेहनत के बाद में तीन लाख, चार लाख, दो लाख, एक लाख पचास हज़ार का ये प्रॉफिट ऐसे मैं कंटिन्यू अभी जनरेट कर रहा हूँ। तो ये मेरी काफ़ी मेहनत है, उस मेहनत के पीछे का ये मेरे को रिवॉर्ड है। तो आप मेहनत कीजिए, इस प्रॉफिट को देखकर आप ऐसा नहीं है कि आप और भी क्वांटिटी के अंदर ट्रेड करें या फिर कहीं से पैसा ला के आप इन्वेस्ट करके आप ट्रेडिंग करने लग जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। ऑप्शन बाइंग है, ऑप्शन बाइंग के अंदर आप अपना कैपिटल पाँच लाख हो या फिर दस लाख हो, आप जीरो होने में कुछ ही टाइम लगता है। यानी कि एक ट्रेड के अंदर भी आप जीरो कर सकते हैं और दोस्तों दस ट्रेड के अंदर भी आप जीरो कर सकते हैं। तो आपको ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपको जितनी कम कैपिटल के अंदर आप ट्रेड करेंगे उतने कम कैपिटल के अंदर आप अच्छे सीखेंगे और आप अपनी लर्निंग को एक बेहतर कर पाओगे। और ओनली ऑन ये वीडियो है कि आपको प्रॉफिट शो करना नहीं है, ओनली आपको लर्निंग देने के पीछे का यहाँ पर ये प्रॉफिट आपको बता रहा हूँ, अदरवाइज़ यहाँ पर मैं आपको प्रॉफिट भी नहीं बताता। ओके, अब बात करते हैं आज की जो ट्रेड हुए हैं वो ट्रेड कहाँ पर मैंने लिए और उसके पीछे क्या क्या रीज़न था। तो सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर मैंने Finnifty का पाँच मिनट का चार्ट लग रखा है और पाँच मिनट के चार्ट के ऊपर ही मैं यहाँ पर निफ्टी हो चाहे बैंक निफ्टी हो Finnifty हो कोई भी हो आज के दिन ट्रेड किया। आज के दिन एक्सपायरी थी तो प्रीमियम काफ़ी छोटा था तो इसमें मेरी क्वांटिटी थोड़ी मैंने इंक्रीज करके ली थी। पहला जो ट्रेड लिया था वो अठारह क्वान्टिटी के अंदर था, उसके बाद मैंने 400 क्वान्टिटी के साथ ट्रेड किया क्योंकि वहाँ कन्फर्मेशन था बट इतना मैं श्योर नहीं था इस रीज़न से। उसके बाद मैंने जो भी ट्रेड लिए थे दो ट्रेड और लिए थे वो अठारह सौ अठारह सौ क्वान्टिटी के अंदर और I think एक छोटा ट्रेड और भी लिया था। ओके, अब बात करते हैं यहाँ पर ट्रेड कहाँ मिला। सबसे पहले आज ट्रेड मेरे को यहाँ पर देखेंगे पुट के अंदर देखेंगे ये इनसाइड कैंडल बनी और इस इनसाइड कैंडल के अंदर ट्रेड लिया और छोटा सा प्रॉफिट लेके मैं ओनली आज के दिन स्केल्पिंग करके चल रहा था क्योंकि अनएक्सपेक्टेड मूव कहीं पर भी कर सकती थी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बजट का दिन है, उसके साथ साथ दोस्तों कहीं पर भी अनएक्सपेक्टेड मूव आपको मिल सकता था। तो पहला ट्रेड यहीं कहीं पर मेरे का पुट के अंदर बना था, I think यहाँ पर इस कैंडल में या थी आई थी हाँ इसी कैंडल में जो जब ये यहाँ पर 18,070 और 18,100 के ऊपर यहाँ पर ये ट्रेड नहीं कर रही थी तो दोस्तों कंटिन्यू यहाँ पर मैं सेल कर रहा था और बाय कर रहा था। कोई मेरा ज़्यादा इसमें मेहनत नहीं लगी, यहाँ पर एक्सपीरियंस ही काम देता है। इस कैंडल के अंदर मैंने यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट किया था और यहाँ पर मेरा को प्रॉफिट काफ़ी अच्छा मिला और शायद तक ये जो लो था इस लो के आसपास यहाँ पर प्रॉफिट हो चुका था। और वापस जब भी मार्केट यहाँ आता था मैं इसको सेल कर रहा था और जब भी मार्केट इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था, ये ट्रेंड लाइन आप देखेंगे कंटिन्यू यहाँ पर फॉलो कर रही है, इस ट्रेंड लाइन के यहाँ पर मैंने बाइंग करी है, यहाँ पर मैंने बाइंग करी है और इस लेवल के आसपास जब भी अठारह हज़ार सौ एक सौ बीस के आसपास आता है मार्केट और यहाँ पर देखेंगे डाउन साइड आता है, मैंने सबसे बड़ी रिस्क यहाँ पर ली थी। ये कैंडल आपको दिख रही है रेड कलर की, इस कैंडल के अंदर सबसे बड़ी रिस्क ली थी जब यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन के आसपास ट्रेड कर रहा था Finnifty. और दोस्तों यहाँ से मैंने सारे लोग यहाँ पर कॉल लेने की सोच रहे थे, मेरा माइंडसेट ये लेवल नहीं निकालने का था क्योंकि दोस्तों ये लेवल एक क्रूशियल लेवल थे, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टेस्ट कर रही थी और दोस्तों यहाँ पर टेस्ट किया मार्केट ने। उसके बाद दोस्तों ये सडनली स्पाइक कैंडल मिली और इसी स्पाइक कैंडल के अंदर मैंने सोच लिया था कि ये लेवल आज के दिन ये ब्रेक नहीं करेगी और करेगी तो टाइम लगेगा तीन बजे या तीन बजे से कुछ टाइम दो बजे के बाद बाद यहाँ पर ये अगर ब्रेक करेगी तो करेगी, अदरवाइज ये ब्रेक नहीं करेगी। और आज भी देखिए ब्रेक नहीं हुआ, ये देखेंगे इसी हाई के आसपास आके क्लोजिंग भी हो गई Finnifty की, बट ब्रेक नहीं किया। और इस कैंडल के अंदर मैंने यहाँ पर एक ट्रेड लिया था, उसमें मेरे को 1800 क्वांटिटी थी और इस कैंडल में ही मेरे को सबसे ज़्यादा पचास हज़ार का प्रॉफिट हुआ पुट के अंदर, जैसा कि मैंने आपको बताया था। यहाँ पर देख सकते हैं पुट के अंदर ये पचास हज़ार का प्रॉफिट, अठारह हज़ार एक सौ पचास की पुट के अंदर पचास हज़ार छः सौ अस्सी का प्रॉफिट हुआ है। तो एक कैंडल के अंदर ही यहाँ पर आपको एक कैंडल दिख रही है, बट एक मिनट के चार्ट के ऊपर देखेंगे तो वो पांच कैंडल होती हैं और स्कैल्पिंग करके चला हूँ मैं आज के दिन, कोई ज़्यादा मैंने मेहनत नहीं करी। सोच लीजिए, बस का एक चीज़ इसमें है आपका माइंडसेट, आपका माइंड क्या कर रहा है और आपका माइंड किसके लिए प्रिपेयर है, लॉस के लिए प्रिपेयर है या फिर प्रॉफिट के लिए प्रिपेयर है। आप जैसा माइंडसेट बना दोगे उस हिसाब से आपका माइंड काम करेगा। यहाँ पर देखेंगे ये ट्रेंड लाइन अप साइड में चल रही है और डाउन साइड में ये ट्रेंड लाइन चल रही है। जब भी इस ट्रेंड लाइन, जब भी इस ट्रेंड लाइन पर आता है बाई करता हूँ और ट्रेंड लाइन के ऊपर जाता है तो यहाँ पर सेल करने की कोशिश करता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर ओनली ऑन स्कैल्पिंग करके यहाँ पर 10 से 15 पॉइंट का ही मेरा टारगेट रहता था आज, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ एक्सपायरी है। एक्सपायरी के दिन आपको बड़ा मूव भी मिलेगा, छोटा मूव भी मिलेगा, बट आपको केयरफुली रहना है क्योंकि आपका जो प्रीमियम होगा वो डीके भी बहुत तेज़ी होगा। अगर मार्केट कहीं पर कंसोलिडेट करने लग गया तो यहाँ पर डीके होगा और वहाँ पर आपका जो लॉस की जो आपकी पोजीशन होती है वो आप कट नहीं कर पाओगे। तो सबसे बड़ा रीज़न यही है कि आप स्कैल्पिंग करके चलिए और आपको 10 से 15 पॉइंट आराम से आपको किसी भी ट्रेड के अंदर मिल जाएंगे। अगर यहाँ पर पुट लोगे तो आपको 10 से 15 पॉइंट मिल जाएगा, यहाँ पर पुट लोगे 10 से 15 पॉइंट मिल जाएगा, यहाँ पर कॉल लोगे तो 10 से 15 पॉइंट मिल जाएगा, यहाँ पर कॉल लोगे तो 10 से 15 पॉइंट मिल जाएंगे। आराम से आपको 10 से 15 पॉइंट आज के दिन Finnifty काफ़ी अच्छा मोमेंटम भी किया, उसके साथ यहाँ पर आपको 10 से 15 पॉइंट भी आराम से इजीली से मिल जाएगा। मैं हमेशा अपनी एनालिसिस वाले वीडियो के अंदर और अपने इस वीडियो के अंदर दो चीज़ें ही बोलता हूँ। एक तो आप मनी मैनेजमेंट कीजिए, आपकी मनी का मैनेज कीजिए कि आप मैं कितना यूज़ कर सकता हूँ और कितना एक ट्रेड के अंदर मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ, वो आप मैनेज कीजिए। उसके साथ आपका माइंडसेट और साइकोलॉजी सही होनी चाहिए, आपकी माइंडसेट होना चाहिए इस ट्रेंड लाइन के नीचे कोई कैंडल क्लोज मिलती है तो यहाँ पर मैं ट्रेड को एग्जिट कर दूंगा और इसके ऊपर रहेगा तब तक मैं इस ट्रेड में बना रहूंगा, चाहे वो ट्रेड अपना कुछ भी हो, टारगेट देगा या फिर एसएल लेंगे। दो चीज़ें फिक्स करके रहिए, टारगेट और एसएल, दोनों चीज़ें अगर आपकी फिक्स होगी तभी आप एक अच्छे ट्रेडर बनोगे। और उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका मैनेजमेंट, आपकी रिस्क कितनी है, आप उसको मैनेज कितना करें, उसके अलावा कुछ भी नहीं है मार्केट के अंदर। हर किसी को ये ट्रेंड लाइन दिख रही थी, हर किसी को ये ट्रेंड लाइन दिख रही थी, हर किसी को यहाँ पर ये सपोर्ट रेजिस्टेंस था दिख रहा था, हर किसी को यहाँ पर ये सपोर्ट था, 18,000 का सपोर्ट था, इस सपोर्ट लेवल को बार बार मार्केट टेस्ट कर रहा था। ये सारी चीज़ें सबको दिख रही है, बट यहाँ पर किसका माइंडसेट, किसकी साइकोलॉजी अच्छी है जो कि इन सभी ट्रेड के अंदर ट्रेड ले, सेल भी करें बाई भी करें, सेल भी करें बाई भी करें, सेल भी करें और बाई भी करें। ये ओनली ऑन एक्सपीरियंस से आता है और ओनली ऑन आपकी रिस्क मैनेजमेंट। और एक चीज़ और होती है, वो बोलते हैं ना, लॉस देखने के बाद आपका माइंड कैसा बिहेव कर रहा है। अगर लॉस देख के आपका माइंड बोल रहा है कि निकल जा निकल जा निकल जा, तो वो चीज़ नहीं होगी। क्योंकि अगर वो माइंडसेट, वो साइकोलॉजी लेके आप चलोगे कि निकल जा निकल जा वाली, कि तेरे को लॉस हो रहा है निकल जा, अगर इसमें रुका रहेगा 5000 का लॉस हो जाएगा, 10,000 का लॉस हो जाएगा। अगर आपके 5000 का लॉस हो रहा है, अभी तक आपका एसएल नहीं आया है, आपने रिस्क मैनेज नहीं की, अपनी क्वांटिटी को मैनेज नहीं किया है, तो आपके लिए यही है कि आप अपनी रिस्क मैनेज कीजिए पहले, उसके बाद उसकी उसी रिस्क के साथ क्वांटिटी को मैनेज कीजिए और क्वांटिटी के अंदर उसको ट्रेड कीजिए और अपने एसएल और टारगेट के लिए आप वेट कीजिए। चाहे आपका एसएल आए चाहे आपका टारगेट आए, वेट आपको करना रहेगा। और स्पेशली आज के दिन मैंने कल ही मना कर दिया था कि आज के दिन इतना ट्रेड मैं निफ्टी के अंदर और बैंक निफ्टी के अंदर नहीं करूंगा, क्योंकि प्रीमियम ओवर प्राइस्ड चल रहे हैं और काफ़ी बड़े प्रीमियम यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। उसी रीज़न से यहाँ पर मैंने निफ्टी और बैंक निफ्टी में ट्रेड नहीं किया, फिर निफ्टी के अंदर ट्रेड किया। अगेन मैं आपको प्रॉफिट शो कर देता हूँ, यहाँ पर रिफ्रेश करके बताता हूँ। यहाँ पर निफ्टी और बैंक निफ्टी, ये Zerodha का इंटरफेस है और Zerodha के इंटरफेस के अंदर यहाँ पर ट्रेड किया है। कैपिटल पे मत जाइए, कैपिटल चाहे मेरी पाँच लाख है, दस लाख है, पचास लाख है, उससे कोई नहीं है। बट जो मैंने यहाँ पर जो पैसे डाइल्यूट किए थे, आज जो यूज़ किए थे, एक लाख से मैंने आ, शायद एक लाख का ही यूज़ किया था मैंने, एक लाख से बीस हज़ार रुपये शायद तक ऊपर हो सकते हैं, उससे ज़्यादा मैंने डाइल्यूट नहीं किए और ना ही मैंने इस किसी भी ट्रेड में एक लाख से बीस हज़ार से ज़्यादा किसी में मैंने डाले होंगे। ओके, तो एक लाख चालीस हज़ार प्लस का यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिला है। और ये सारा का सारा माइंड का गेम है, सारा का सारा आपके वो चीज़ होती है कि आपका गुद्दा कितना है, आप कितना लॉस देख सकते हैं। लॉस देखकर आप अगर परेशान हो रहे हैं या जब तक अपने लेवल्स के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं तब तक आप लॉस देख के परेशान मत होइए, आप अपने लेवल्स पर बने रहेंगे तो आपको प्रॉफिट देगा। और दोस्तों Finnifty में सबसे इंपॉर्टेंट आज के दिन एच डी एफ सी देखेंगे। ओनली एच डी एफ सी को देखकर मैं यहाँ पर Finnifty के अंदर आज के दिन ट्रेड कर रहा हूँ। और दूसरा जो स्टॉक है आई सी आई सी आई सी बैंक, जो कि दोस्तों ये दोनों चीज़ें आप देखोगे तो Finnifty में आराम से आप ट्रेड कर पाओगे। तो Finnifty के अंदर भी कैसे आप ट्रेड करते हैं इसके ऊपर भी मैं वीडियो लेके आऊँगा। तो बहुत जल्दी आपको का, काफ़ी कुछ चीज़ें मैं यहाँ पर चैनल पर लेके आने वाला हूँ, जो पेड कोर्स हैं वो भी लेके आने वाला हूँ। उसके साथ साथ आप हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी उस लिंक से। और आप हमारा प्रीमियम वाला टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। ओके, बाकी आज के दिन ये जो प्रॉफिट हुआ है, ये प्रॉफिट जो आपको बताया है वो ओनली लर्निंग के लिए है और ये वीडियो भी लर्निंग पर्पज़ के लिए ही बनाई गई है, तो इसको लर्निंग की तरह ही आप लीजिएगा। ऐसा नहीं कि आप कहीं से कैपिटल ला के मेरे जैसे प्रॉफिट बनाने के लिए यहाँ पर आप अपने कैपिटल को ज़ीरो कर दें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और यहाँ पर आज के दिन जैकपॉट ट्रेड भी मिला था और जैकपॉट ट्रेड यहाँ पर मैं अलग अकाउंट के अंदर करता हूँ, जिसके अंदर अलग ही मैंने ज़्यादा कैपिटल नहीं, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ डाल रखे हैं, उसके अंदर ही मैं करता हूँ। उसके अंदर भी छोटा मोटा प्रॉफिट देखने को मिला कॉल के अंदर। अदरवाइज़ ये थ्री पी एम की जो कैंडल बनी थी ये नेगेटिव बनी, बाकी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनता, बट ये नेगेटिव बनी तो यहाँ पर जो प्रॉफिट था ये थोड़ा डाइल्यूट हो गया, बाकी अच्छा प्रॉफिट उसमें भी देखने को मिला है। तो इस वीडियो से कोई लर्निंग मिली है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने के लिए thank you.